जै जै श्री राम जै जै हनुमान भक्त जनों तुलसी दास जी द्वारा रचित श्री राम चरित मानस में सबसे सुन्दर तसंग आता है सुन्दर काल का जी हां यह सुन्दर कांड परम राम भक्त श्री हनुमान जी की अनेक अनेक लीलाओं का वर्णन करता है कहते हैं सुन्दर कांड को पढ़ने सुनने एवं गाने से भक्तों को पूरी रामायन पढ़ने का शुब भल प्राप्त होता है तथा साथ ही साथ हनुमान जी और प्रभूश्री राम जी की कृपाएं फ्राप्त होती है तो आईए पवित्र पावन सुन्दर कांड का संगीत मैश्रमन इस सरलवाणी में सुनते हैं एक बार फिर मेरे साथ बोलिये बोलिये भगवान शुरी राम चंदर जी महराज की बुली शुरी हनुमान जी महराज की रामायन में सबसे सुन्दर रामायन में सबसे सुन्दर भगतों सुन्दर कांड है श्री हन्मत की लीलाओं का करता ये गुणकान है रामायन में सबसे सुन्दर भगतों सुन्दर कांड है श्री हन्मत की लीलाओं का करता ये गुणकान है रामायन में सबसे सुन्दर मा सीता को खोचते खोचते श्री हन्मान जी अंगत जाम्मत जी और अन्यवीर सागर तट पर आ पहुँचे जाम्मत के याद बिलाने पर श्री हन्मान जी को उनका बल याद आ जाता है और वे प्रभुराम जी की मुद्रिका को मुख में डाल कर पवन वेक से उड़कर सागर पार करने को निकल पड़ते हैं मार्ग में उन्हें सुर्सा नामक राक्षसी मिलती है जिसे देवताओं ने आहार का वरदान दिया हुआ है देवताओं के वरदान का मान रखते हुई श्री हन्मान जी उसके पेट में से होकर निकल आते हैं सुर्सा उनकी चतुराई से अतिप्रसन्न होती है और उन्हें विजय होने का आशिरवाद देती है। उड़ते उड़ते हनुमान जी लंका नगरिया पहुचते हैं कि क्या देखते हैं द्वार पर लंकिनी पहरा दे रही है। श्री हनुमान जी जियों ही लग रूप बनाकर भीतर प्रवेश करने लगते हैं कि लंकिनी उनका मार्ग रोपकर उनसे युद्ध करने लगती है। मारी लात मुष्ठिकाती मारी लंकिनी धरा पे गिर आई। जाओ राम के काज कराओ हनुमत से वो पतलाई। हनुमान के हाथों मर के मुक्ती उसने पाई है। लंका भीतर हनुमत आए अखियां फिर चौंदाई है। सीया मा का पता न पाए। सीया मा का पता न पाए। पहरत में हनुमान है। श्री हन्मत के लीलाओं का करता ये कुणगान है। रामायन में सबसे सुन्द कुणतो सुन्द कान है। श्री हन्मत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दे लंका में घूमते घूमते अचानक उन्हें श्री राम नाम अंकित एक खुटिया दिखती है सत्य जानने हे तू वे ब्रहमन का रूप बना खुटिया में जाते हैं तो वहाँ पर पापी रामन का श्री राम का परमभक भाई विभीषण को पाते हैं दोनों में मैत्री हो जाती है और वही से हनुमान जी को मा सिया का पता प्राप्त होता है अशोग बाटिका में पहुँचकर श्री हनुमान जी मा सिया को प्रभू की मुंत्री का देकर उनका संदेश देते हैं और मा सीता से वादसल्य और धेर सारे वर्दान प्राप्त करते हैं मा सीता की अनुमती लेकर वो बग्या से फल तोड़ कर खाने लगते हैं जिससे उनका राक्षसों से भैंकर युद्ध हो जाता है जिसमें रावन का पुत्र अक्षे कुमार भी उनके हाथों मारा जाता है अब रावन का परम प्रतापी पुत्र मेग नाद उन्हें पकल कर अपने पिता रावन के पास ले जाता है शीता मा को वापस कर दो हनुमत ये समझाते हैं सुनी बात हनुमत की रावन क्रोध में आ जाते हैं पेल पोरी पट बांद पुनी फिर पूँच में आगती लगवाए अनुमत ने भी राम बोल के सारी लंका जलवाई गूंज रहा लंका में देखो हाँ गूंज रहा लंका में देखो वगतों जैश्री राम है श्री अनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दत, पुन तो सुन्दर कान, शीहन मत के लीला आउता, करता ये गुण गान, करता ये गुण गान, रामायन में सबसे सुन्दत श्री हनुमान जी ने जै जै श्री राम का उधोश करते हुए, सारी लंका को अपनी जलती हुई पूँच से जला दिया, इधर हनुमान जी जै श्री राम बोलते जाते, उधर लंका में हाहा कार मचता जाता, एक विभीषण की कुटिया को छोड़, सारी लंका जलकर राख ब सनमुख फिर आते हैं और निशानी स्वरूप उनकी चूडा मणी लेकर जै श्री राम का उधोष करते हुए रामा दल में लोट आते हैं प्रभू श्री राम सीता का संदेश प्राप्त करते हैं तो हनुमान को प्रिदे से लगा लेते हैं और उन्हें भरत समान भाई बताते ह अब प्रभू की सेना सागर तट पर आप पहुँची हैं तीन दिनों तक करी तफस्या फिर भी सागर ना माना श्री राम ने अगनी बान फिर अपने धनुश पर ठाताना शमा मांग लिसागर ने और यह उपाए थे बतलाए नल और नील के हाथों सागर पर से तू को बढ़वाए शिला तेर गई सागर में शिला तेर गई सागर में जिस पर तो लिखा श्री राम है श्री हनमत की लीला ओता करता ये गुणगान है परता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर अग तो सुन्दर कान है शीहन मत की लीलाओं का परता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दर सागर पर सेतु बांध राम सेना लंका तटपरा पहुची रावन का भाई विवीशन तो पहले ही रामा दल में सम्मिलित हो चुका था आज रावन सेना का संचालन मेगनात कर रहा है और इधर राम सेना का नेत्रत्व लक्ष्मन जी कर रहे हैं दोनों योधाओं में घंघोर भयन कर युद्ध हुआ कि तभी मेगनात ने शक्ति प्रहार से लक्ष्मन जी को मुर्चित कर दिया विभीषण के कहने पर लंका नगरी से श्री हनुमान जी वैद्ध सुषेण को लियाए वैद्ध जी के बतायनुसार श्री हनुमान जी पवनवेग से उड़कर हिमालय परवत स्रंकला से संजीवन भूटी वाला द्रोणा गिरी परवती उठालाए संजीवन ग्रहन करते ही लक्ष्मन जी जीवित हो उठे और पूरे रामा दल में जै श्री राम और जै हनुमान जी की जैकार होने लगी बूटी वाला परवत लाए प्राण लखन के राखे थे काम काज करने में हनुमत भगतों सबसे आगे थे भरत समान बताए राम जी उनको हिर्द लगाए थे प्रेम के आसों भक्त और भगवान के आखों आये थे राम चरण में बैठ गए थे राम चरण में बैठ गए थे भगतों फिर हनुमान है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दत तो सुन्दर कान है शीहन मत की लीला आउता करता ये गुणवाल है करता ये गुणवाल है रामायन में सबसे सुन्दत रावन और रामजी के बीच घंगोर युद्धु हुआ भक्तों और रावन का अंकर प्रभूश्री रामजी ने मा जानकी को उनकी कैद से छुड़ाया और भाता लक्ष्मन अपनी पत्नी सीता और अनेक अनेक योध्धाओं के साथ पुष्पक विमान चड़कर अयोध्या आ गए भाई भरत ने विधी विधान से रामजी का राज तिलक करवाया अयोध्या नगरी ने दीप जलाकर सारे नगर में दीपावली मनाई देश देश आंतर के राजाओं ने रामजी और सीता जी को अनमोल उपहार दिये में पहना दी और हनुमत को देखो माला का एक-एक मन का तोड़ता जाता है और उसे फेता जाता है विभीषण के पूछने पर हनुमान जी कहते हैं कि जिस माला में श्री राम नहीं वो माला भला मेरे किस काम कि क्रोधवे विभीषण के ताना देने पर हनुमान जी क्या करते हैं आईए सुनाता हूँ लंका पती ने हसी उड़ाई आखों आसु भराई सीना चीर के रामसिया का दर्शन सब को करवाई राम नाम का चंदन अपने कनमन पे सब रंग डाला राम भगत कोई हुआ न होगा अनुमत तुम सामत वाला जिसकी श्वास श्वास में भगतों पस्ते प्रभु श्री राम है श्री हनुमत की लीलाओं का करता ये गुणगान है रामायन में सबसे सुन्दें प्राम ठाम भगतों थे बाराम भगतों पस्ते प्रकूप लेए